हेलो गाइस, अगर आपके बाल अच्छे से ग्रोथ नहीं हो रहे हैं या आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं या आपके बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ की प्रॉब्लम है या आपको ड्राई हेयर के प्रॉब्लम से अगर आप जूझ रहे हो या आपके घुंघराले बाल है उसको अच्छे से मेंटेन करके रखना चाहते हो और अगर आप अपने हेयर इलास्टिसिटी को भी अगर मेंटेन करके रखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं ऐसे नुस्खे के बारे में बताऊँगा जो आप लोगों को जरूर जानना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं मोहम्मद फुरकान और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एफ के फोर यू में। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपका बाल रूखेपन का शिकार है और आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है और अगर आपके बाल अच्छे से ग्रोथ नहीं हो रहे हैं तो इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने का सबसे आसान तरीका है बनाना hair mask का लगाना, यानी अपने बालों में जो है केला लगाना। और केले में आपका एक सिलिका नाम का मिनरल एलिमेंट्स पाया जाता है जो हमारे बॉडी में पाए जाने वाले सिलिका के सिंथेसिस यानी सिलिका के बनने में क्या करता है, ये हेल्प करता है। और सिलिका क्या होता है, एक टाइप का एक प्रोटीन होता है जो हमारे बालों को घना और मजबूत बनाता है। तो केले में आपका एक एंटी माइक्रोबियल गुण भी पाया जाता है जो हमारे फ्लेकी और ड्राई हेयर को भी ये ठीक करने में हेल्प करता है। साथ ही ये हमारे डेंड्रफ के प्रॉब्लम से भी ये राहत दिलाता है। तो अगर आप भी इन सभी प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आपको ये बनाना hair mask जो है आपको हेल्प कर सकती है। तो आइए बालों में बनाना hair mask यानी बालों में केला लगाने के पूरे फायदे को डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहला फायदा है आपका hair growth. यदि आप अपने बालों के टूटने, झड़ने और बाल नहीं बढ़ने के प्रॉब्लम से अगर आप परेशान हैं तो आपको अपने बालों में केला लगाना चाहिए। तो बनाना hair mask में क्या होता है कि आपका विटामिन ई और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो हमारे बालों के लंबे होने में क्या करता है, ये हेल्प करता है। और बनाना में क्या होता है कि आपका लगभग सभी प्रकार के न्यूट्रिएंट्स इसमें मौजूद होते हैं जो बालों के लिए बहुत ही जरूरी होता है। और बनाना जो है हमारे बालों को क्या करता है, न्यूट्रिशन देता है और इसको मजबूत बनाता है। तो दूसरे नंबर में आपका डेंड्रफ, यानी ठंड के मौसम में हम लोग अधिकतर क्या होता है, डेंड्रफ के प्रॉब्लम से हम लोग जूझते हैं। तो इसी डेंड्रफ के प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हम लोग बनाना यानी केला का हम लोग यूज कर सकते हैं। और केला में क्या होता है कि आपका एंटीऑक्सीडेंट और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं। और ऐसे भी हम लोग जानते हैं कि ये जो आपका डेंड्रफ का जो प्रॉब्लम होता है वो फंगल इन्फेक्शन की वजह से होता है। तो ये केला में पाए जाने वाले आपके एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण जो होता है वो डेंड्रफ में पाए जाने वाले बैक्टीरिया से क्या करता है, ये फाइट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग को डेंड्रफ के प्रॉब्लम से राहत मिलती है। तो अगर आप लोग डेंड्रफ के प्रॉब्लम से जूझ रहे हो तो बनाना यानी केला आप लोग यूज कर सकते हो। तो तीसरा फायदा है आपका स्काल्प में खुजली को ठीक करने के लिए। तो जनरली क्या होता है कि हम लोग के स्काल्प में खुजली वगैरह का प्रॉब्लम होते रहता है, तो इसी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हम लोग केला यानी बनाना hair mask का हम लोग यूज कर सकते हैं। और ये स्काल्प में खुजली होने का मेन कारण क्या होता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होता है। और हम लोग के स्काल्प में खुजली होने का मेन कारण क्या होता है कि धूल मिट्टी का जमना और तेल का यूज करने के वजह से भी हम लोग के स्काल्प में खुजली का प्रॉब्लम हो सकता है। और हमारा क्या होता है कि केले में आपका एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं। तो ये सारे गुण क्या होता है कि हमारे स्काल्प में होने वाले खुजली के बैक्टीरिया को इसको क्या करता है, इसको खत्म करने के लिए ये हेल्प करता है। तो अगर हम लोग के स्काल्प में खुजली का प्रॉब्लम है तो इसको ठीक करने के लिए हम लोग केला यानी बनाना hair mask का हम लोग यूज कर सकते हैं। तो चौथा फायदा है हमारे बालों को मजबूत करने के लिए, यानी अगर हम लोग के बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हम लोग बनाना यानी केला का यूज हम लोग कर सकते हैं। और इसमें अगर हम लोग शहद मिलाकर अगर यूज करते हैं तो हम लोग को और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। और बाल जो और केला क्या करता है कि हमारे बालों को न्यूट्रिशन देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे बाल के जो जड़ होते हैं उसको मजबूत बनाता है और जिसकी वजह से क्या होता है कि हम लोग के बाल के झड़ने की अगर प्रॉब्लम होती है तो उस प्रॉब्लम को भी ये दूर करने में हेल्प करता है। पांचवा फायदा है ड्राई हेयर के प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, यानी अगर हम लोग के बाल बहुत ज़्यादा अगर ड्राई रहते हैं तो ये देखने में उतना अच्छा नहीं लगता है और ये ड्राई बाल क्या होता है कि हमेशा उलझे उलझे रहते हैं। और अगर हम लोग लंबे बाल अगर रखते हैं और हमारे बाल अगर ड्राई हैं तो वो हमेशा क्या होता है उलझे हुए रहेंगे और वो देखने में भी उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो इसी प्रॉब्लम को अगर आप लोग ठीक करना चाहते हो तो आप लोग केला यानी बनाना hair mask आप लोग यूज कर सकते हो। और केला जो है क्या करता है, हमारे बालों को मॉइस्चराइज करने में हेल्प करता है और ये हमारे बालों को लंबे समय तक नमी बनाए रखने में ये हेल्प करता है, जिससे क्या होता है कि हमारे बाल रेशमी दिखने लगते हैं और उलझे हुए बाल के परेशानियों से हम लोग को ये छुटकारा दिलाता है। तो अगर आपको ड्राई हेयर का प्रॉब्लम है तो आप केला यानी बनाना hair mask आप लोग यूज कर सकते हो। तो छठा फायदा है आपका हेयर इलास्टिसिटी को मेंटेन करने के लिए। तो केले में आपका बहुत ही अच्छे क्वांटिटी में विटामिन बी सिक्स पाया जाता है और ये हमारे डेली डाइट्स के जरूरत को पूरा करने के लिए क्या होता है, सफिशियंट होता है। तो केले में पाए जाने वाले विटामिन बी सिक्स ये हमारे बालों के इलास्टिसिटी और स्ट्रेंथ को बनाए रखने में क्या करता है, ये मेन रोल प्ले करता है। साथ ही ये हमारे बालों के ग्रोथ, बालों के नमी और बहुत तरह तरह के न्यूट्रिशन देने में भी ये हेल्प करता है। तो आप लोग अपने बालों के इलास्टिसिटी को बेहतर बनाने के लिए केले के hair mask यानी बनाना hair mask आप लोग यूज कर सकते हो। तो सातवां फायदा है आपके घुंघराले बालों को ठीक करने के लिए। तो अगर आप लोग घुंघराले बाल से परेशान हैं तो आप लोग अपने घुंघराले बाल को ठीक करने के लिए केला यानी बनाना hair mask आप लोग यूज कर सकते हो, क्योंकि केला में क्या होता है कि आपका एक सिलिका पाया जाता है जो हमारे बालों को क्या करता है, ये सॉफ्ट बनाता है और फिजी हेयर यानी घुंघराले बालों को ये ठीक करने में हेल्प करता है। तो आप लोग अगर अपने घुंघराले बालों को सुंदर बनाना चाहते हो तो आप लोग केले के hair mask यानी बनाना hair mask आप लोग यूज कर सकते हो। तो आई होप गाइज आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो ताकि आप मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन पा सको। और अगर कुछ आपको जानना हो तो कमेंट करके भी पूछ सकते हो। तो फिर हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।